8 November 2023 दिन बुधवार का राशिफल। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि रहेगी। इस दिन इंद्र योग और फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा। चंद्रमा बारह बज के एक मिनट तक सिंह राशि में, इसके बाद कन्या राशि में संचार होगा। ग्रह नक्षत्रों की स्थिति बता रही है कि 8 November को मेष राशि वालों की दिनचर्या अस्त व्यस्त रहने वाली है। वहीं कन्या राशि वालों को अति उत्साही होने से बचना होगा। धनु राशि वालों के मन में आशा निराशा दोनों रह सकती है। तो चलिए जानते हैं। मेष राशि, अगर आप अपने दिमाग का इस्तेमाल सकारात्मक सोचने में करेंगे तो आपको खुशी महसूस होगी। आपको अधिक मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन आपका रहन सहन थोड़ा अस्त व्यस्त हो सकता है। सुनिश्चित करें कि आप अपने स्कूल के काम पर ध्यान केंद्रित करें। शांत रहने की कोशिश करें और ज़्यादा गुस्सा न करें। जब आप दूसरों से बात करें तो निष्पक्ष रहने का प्रयास करें और अतिवादी न बनें। किसी दोस्त की मदद से आपको पैसे कमाने के नए तरीके मिल सकते हैं। आप अधिक पैसा कमाएंगे। आपकी माँ बेहतर महसूस करने लगेंगी। आपकी दिनचर्या थोड़ी अस्त व्यस्त हो सकती है। वृष राशि, कभी कभी आप वास्तव में आश्वस्त महसूस कर सकते हैं, लेकिन आपका मन चिंतित भी महसूस कर सकता है। यदि आपके परिवार में समस्याएं चल रही हैं तो इससे आप परेशान हो सकते हैं। अपना ख्याल रखना और स्वस्थ रहना महत्वपूर्ण है। आपको अधिक पैसा खर्च करना पड़ सकता है। कभी कभी नकारात्मक विचार आपको उदास कर सकते हैं। आपको कुछ ऐसे मित्र मिल सकते हैं जिन्हें आपने काफ़ी समय से नहीं देखा है। आप वास्तव में स्वादिष्ट भोजन खाने का आनंद ले सकते हैं। यदि आपके पास नौकरी के लिए साक्षात्कार हैं तो आप वास्तव में अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं और नौकरी पा सकते हैं। लेकिन ज़्यादा चिंता करना भी ठीक नहीं है क्योंकि यह आपको बीमार बना सकता है। मिथुन राशि, अकारण क्रोध और वाद विवाद की स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं। किसी मित्र की सहायता से आप अधिक आय उत्पन्न करने का साधन बन सकते हैं। अच्छी शारीरिक स्थिति में रहें। हालांकि मानसिक शांति रहेगी, लेकिन खर्चों की अधिकता से चिंता रहेगी। आप मानसिक परेशानियों से परेशान हो सकते हैं। स्वाभाविक चिड़चिड़ाहट होगी। वाहन रखरखाव की लागत बढ़ सकती है। शिक्षा संबंधी कार्यों में रुकावट आ सकती है, लेकिन मन में प्रसन्नता रहेगी। कर्क राशि, संयमित रहें और अनावश्यक क्रोध को रोकें। शैक्षणिक कार्य में सफलता प्राप्त होगी। कार्यस्थल बदल रहा है, साथ ही नौकरियां भी। इसमें अधिक मेहनत लगेगी। मानसिक चुनौतियां हो सकती है। धर्मभक्ति की भावना जगाएगा। अतीत से कोई व्यक्ति आ सकता है। भोजन अधिक ध्यान आकर्षित करेगा। वस्त्र का उपहार संभव है। लागत बढ़ने वाली है। जीवनसाथी का स्वास्थ्य बेहतर होगा। सिंह राशि, आपका मन प्रसन्न रहेगा। सुख निर्माण में प्रगति होगी। आपका परिवार आपके लिए मौजूद रहेगा। धर्म से जुड़े कार्य परिवार के रूप में किए जा सकते हैं। आप धैर्य खो सकते हैं। जीवनसाथी के साथ स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां रह सकती हैं। निराशा एवं असंतोष की भावना से तनाव का वातावरण निर्मित हो सकता है। कार्यक्षेत्र में चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। मित्रों का सहयोग मिलने वाला है। शैक्षिक प्रयासों में सफलता प्राप्त होगी। कन्या राशि, आत्मविश्वास भरपूर रहेगा। कार्यों में अधिकारी सहयोग करेंगे। आगे का मार्ग प्रशस्त होगा। आय में वृद्धि होगी, आमदनी बढ़ेगी, लेकिन अति उत्साही होने से बचें।
जनता की संगीत और कला में अधिक रुचि हो सकती है। नौकरी बदलने की संभावना है। वैकल्पिक रूप से स्थान बदल सकता है। अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें। निवेश के लिए कुछ भी उपलब्ध है। भाइयों के बीच मनमुटाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। तुला राशि, क्रोध की अधिकता संभव है। अपने पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रखें। किसी मित्र के सहयोग से व्यवसाय में बदलाव आ सकता है। मेहनत अधिक रहेगी लेकिन इससे अधिक पैसा आएगा। आप संयमित रहेंगे तो जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। अधिक लोग भौतिक चीजों का आनंद लेंगे। पारिवारिक छुट्टियों के लिए उपयुक्त है। जीवन जीना संघर्षपूर्ण हो सकता है। अपने काम के प्रति अधिकारियों का नजरिया अलग अलग हो सकता है। वृश्चिक राशि, मन में आशा और निराशा दोनों रह सकती हैं। वाणी का स्वर मधुर होगा। किसी मित्र की सहायता से व्यावसायिक अवसर मिलना संभव है। आय में वृद्धि होगी। अपना स्वास्थ्य बनाए रखें। आशा और निराशा दोनों मन में रहेंगी। व्यवसाय में चीजें जटिल हो सकती हैं। भाई बहन है जो उनका समर्थन करेंगे। लाभ के अवसर बढ़ेंगे। संपत्ति में निवेश कर सकते हैं। अपना स्वास्थ्य बनाए रखें। रिश्तों में मधुरता आएगी। धनु राशि, मन शांति और संतुष्ट रहेगा। छोटे बच्चों का सुख बढ़ेगा। परिवार में सामंजस्य बना रहेगा। वाहन की कीमत बढ़ सकती है। मित्रों का सहयोग मिलेगा। लागत बढ़ने वाली है। आत्मविश्वास की अधिकता रहेगी। प्रकृति स्वयं जिद्दी होगी। जीवन साथी के साथ अनबन हो सकती है। खान पान के मामले में सावधानी बरतें। पेट विकार की संभावना है। किसी पुराने मित्र से मुलाकात हो सकती है। बच्चे को कष्ट होगा। मकर राशि, संगीत या कला के प्रति रुझान बढ़ सकता है। धार्मिक क्षेत्र के कार्य में व्यस्तता रहेगी। परिवार के साथ किसी पूजा स्थल पर जा सकते हैं। अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। मानसिक तनाव अवश्यंभावी है। भाइयों से वैचारिक मतभेद हो सकते हैं। छोटे बच्चों का सुख बढ़ेगा। मानसिक शांति रहेगी। आत्मविश्वास में कमी संभव है। मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। किसी मित्र के सहयोग से धन लाभ संभव है। कुंभ राशि, आपका मन प्रसन्न रहेगा। व्यापार जगत में परेशानियां आ सकती हैं। इसमें अधिक मेहनत लगेगी। परिवार का सहयोग मिलेगा। शारीरिक रूप से स्वस्थ रहें। लागत बढ़ेगी। कार्यक्षेत्र में विपरीत परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है। काफी प्रयास के बावजूद सफलता की संभावना नहीं है। काम बहुत ज्यादा रहेगा। लाभप्रदता बढ़ेगी। दूर की यात्रा कर सकेंगे। मीन राशि, पढ़ने में रुचि होगी। शैक्षिकी कार्यों के सुखद परिणाम मिलेंगे। वैवाहिक सुख में वृद्धि होगी। अपने बच्चों के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। किसी पुराने मित्र का आगमन हो सकता है। धैर्यशीलता कम होगी। अपनी सेहत का ख्याल रखना जरूरी है। मन में शांति और प्रसन्नता की अनुभूति होगी। माता का सानिध्य एवं सहयोग मिलेगा। सुविधाएं बढ़ेंगी। कोई भी संपत्ति पैसा कमाने का जरिया बन सकती है।